नमस्कार दोस्तो हमारी यूटूब चैनल एकजाम लर्णर में आपका स्वागत है दोस्तो इस वीडियो में हम लोग करेंट अफियर स्टाप 50 का पांच वहाँ सेट देखेंगे इसके पहले चार सेट अपलोड हो चुका है तो जो लोग नहीं देखें हैं अब डेली जो है आपको क्योंकि एकजाम आपका नजदीक है 11 तारीक को UPCS का पेपर लगा हुआ है तो डेली आपको जो है दो या तीन से वीडियो करेंट अफियर्स के जो है दिये जाएंगे तो चलिए जो है शुरू करते हैं अगला प्रशनाबाप का सितंबर 2020 में केशवानन्द भारती का निधन हो गया उन्होंने 1970 में भोमि सुधार पर किस राजी सरकार को चुनोती दी थी तो इसका सही इंसर हो जाएगा आपसन ए केरल राजी सरकार को इसने इन्होंने जो है चुनोती दी थी अभी हाली में जो है इनका निधन हुआ है तो ये जो है पूछा आज सकता है आप से अगला प्रशनवाब का हाली में चर्चा में रहा डेपसांग मैदान का सम्मंद किस छेत्र से है तो इसका सही इंसर हो जाएगा आपसन भी डेपसांग मैदान ये लद्धाग छेत्र से है 1962 में भारत चीन युद्ध के दोरान चीन ने यहाँ पर जो है कुछ दिनों के लिए कपजा कर लिया था लेकिन फिर वह अपना अपनी सेना वहां से हटा ली थी और बरतमान में यह भारत और चीन के बीच जो है बिवादित है डेपसांग मैदान ये लद्धाग में आपका भी आपसन से हो जाए गया है अगला प्रशन भाप का भारत के नए मुख सूचना आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है तो इसका सही इंसर हो जाएगा आपसन ये विमल जुलका को भारत के नए मुख सूचना आयुक्त के रूप में जो है नियुक्त किया गया है अगला प्रशन भाप का ICC महिला T20 World Cup 2020 का खिताब आस्ट्रेलिया ने किसे हरा कर जीता है तो इसका सही इंसर हो जाएगा आपसन सही भारत को हरा कर ये भी पूछा जा सकता कि ICC महिला T20 World Cup 2020 किस देश ने जीता है तो आस्ट्रेलिया ने और किसे हरा कर जीता है तो भारत को हरा कर जीता है अगला प्रशन है आपका कि देश का पहला राजी जिसने स्वयम सहायता समूह यानि कि SHG के लिए एक विशेष बिभाग मिसन सक्ति की सुरुवात की है तो वह है आपका ओडिसा ये आपसन जो है सही हो जाएगा है अगला कोशन है आपका महिला उद्यमिता को पुर्चाहित करने के लिए कि सोसल प्लेटफार्म ने प्रगति पहल की सुरुवात की है तो वह है आपका फेस्बूक सी आपसन सही होगा यहाँ अगला प्रशन अबाब का भारत की पहली डिजिटल पार्सल लाकर सेवा की सुरुवात की सिराज में किया गया है तो यह आपका पस्चिम बंगाल में किया गया है भी आपसन सही हो जाएगा भारत का पहला डिजिटल पार्सल लाकर सेवा अगला प्रशन बाब का भी सुका पहला डॉर्क इसकाई नेजन किसे घोसित किया गया है तो यह ने-ईू को घोसित किया गया एह आपशन सही हूजाएगा है अगला कोशिन बाब का वाव वेटन जो दुनिया के सबसे बुजूर्ग बेकती बन गये हैं उनका संबंद किस देश से है तो यह विटेन से संबंदित है यह आपसं सही हो जाएगा बाप बेटा ने यह दुनिया के सबसे बुजूर्ग बेकती है अगला कोशन आपका देश की पहली आदिवासी महिला पुलिस बटालियन किस राज्य में अस्थापित की गई है तो यह आपका बिहार में अस्थापित किया है बी आपसं सही हो जाएगा है अगला कोशन आपका आपका आर्थिक समिच्चा 2019-20 के अनुसार ट्रिलियन डालर में GDP के संदर में दुनिया के सीर्स दस अर्थ बेवस्ताओं में भारत की अर्थ बेवस्ता कौन से अस्थान पर है याद रखे आर्थिक समिच्चा 2019-20 के अनुसार जो है पुछा गया है तो 2019-20 के अनुसार भारत साथे में अस्थान पर था और 2020-21 जो परत्वान में है आर्थिक समिच्चा 2021-21 के अनुसार भारत जो है भारत की अर्थ बेवस्ताओं पांचवे अस्थान पर पहुंच गया है फ्रांस और बिटेन को पीछे छोड़ते हुए पहले अस्थान पर जो है अमेरिका है उसके बाद दूसरे अस्थान पर चीन है भारत की अर्थ बेवस्ता जो है 2.94 ट्रिलियन डालर के साथ जो है पांचवे अस्थान पर हो गया है तो यहां आपसे 19-20 का पूछा गया है था तो सातिवे अस्थान पर था और 2021-21 में जो है भारत की अर्थ बेवस्ता हो है पांचवे अस्थान पर है बिसमें पांचमा स्थान है भारत का अगला कोशिन अबाप का हाले में ब्रेटिस आम चुनाओं जीतने वाले बोरिस जांसन किस पार्टी से संबंदित हैं तो यह कंजर्वेटिव पार्टी से संबंदित हैं सी आफसन से हो जाएगा हैं अगला कुशन अबापका किस राजी सरकार ने मुख्यमंत्री किर्षक दुर्गटना कल्याण योजना की सुरुआत की है तो इसका सही इंसर हो जाएगा आपसंसी उत्तरप्रदेश राजी सरकार ने मुख्यमंत्री क्रिसक दुरगटना कल्यान योजना की सुरुआत की है अगला प्रश्ण बापका भारत ने किस तेश से पाम आयल आयात को बंद करने की घोस्णा किया है तो इसका सही इंसर हो जाएगा आपसंसी मलेसिया से भारत ने जो है मलेसिया से पाम आयल आयात को बंद करने की घोस्णा किया है अगला कोश्ण है आपका कि निर्तिकलानिधी पुरसकार से किसे सम्मानित किया गया है तो इसका सही इंसर हो जाएगा आपसन B. प्रियदर्शनी गोबिंद को निर्ति कला निधी पुरसकार से सब्मानित किया गया है अगला प्रशन बापका सितंबर 2019 में किस भारती को अमेरिका में सिच्छा से सम्बंदित The Education Excellence Award 2019 परदान किया गया है तो यह आपका आनंद कुमार को दिया गया है D. आपसन सही हो जाएगा है अगला प्रशन बापका किस राजी सरकार ने महिलाओं के उत्थान के लिए कन्या सुमंगला योजना का सुबारम किया तो इसका सही इंसर होगा आपसन डी उत्रपरदेश राजी सरकार ने महिलाओं के उत्थान के लिए कन्या सुमंगला योजना की सुरुआत की है अगला प्रशन बापका सन्युक्त राष्ट महासाभा के 75वे अध्यक्ष के रूप में चुने गए वोलकान बोजाकिर का संबंद किस देश से है तो यह जो है तुरकी से है भी आपसन से हो जाएगा यह भी पुछा जा सकता आपका कि सन्युक्त राष्ट महासाभा के 75वे अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है तो वोलकान बोजाकिर को चुना गया है उनका संबंद जो है तुरकी से है अगला प्रश्णवाब का राषित खान जो हाली में टेस्ट क्रिकेट के सबसे इवा कप्तान बने उनका संबंद किस देश से है तो राषित खान का संबंद अफगानिस्तान से सी आपसन से हो जाएगा अगला पृस्ण आवाप का हाली में सांती स्वरूप भटनागर पुरसकारों की घोष़ा की गई, यह पुरसकार किस छेत्र में दिया जाता है तो यह अग्ला कोशन आवाप का करपूरी देवी जिनका हाली में निधन हो गया, उनका संबंध किस छेत्र से है? तो उनका समद्ध मधुवनी पेंटिंग से है B आप समझो है सही हो जाएगा अगला कुशन अब आपका हांकी बिश्चुकप 2018 पुरुस का खिता विल्जियम ने किस देश को हरा कर जीता है तो विल्जियम ने नेदरलेंड को हरा कर जीता था C आपसन जो है सही हो जाएगा अगला पृशन अब आपका सावरकर एकोज अफारगटन पास्ट के लेखा कौन है तो इसका सही इंसुर हो जाएगा आपसन C बिक्रम संपत C आपसन सही हो जाएगा अगला प्रिश्ण बाप का भारत में बागों की इस्तिती 2018 रिपोर्ट की संबंद में निमलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है तो यहां जो है पहला दिया गया है कि भारत में कुल बागों की संख्या 296 हो गई है विल्कुल सही आपका B है मद्यप्रदेश में बागू की संख्या सरवाधिक है, 526 सही आपका, पहले اس्थान पर है मद्यप्रदेश, बागो की संख्या में दूसरी अस्थान पर कि अबादी वाला देश है तो यह जो आपका सही नहीं है D option यहाँ जो है सही हो जाएगा अगला प्रश्ण वापका हाली में चर्चा में रहा जुकु घाटी भारत के किस राजे में इस्तित है तो यह आपका नागा लेंड में इस्तित है जो की 22 दिसंबर 2020 को आपको पता है आरो आरो मेंस प्रस्तावित है यह बैच आपको अपना सरुसेश देने में काफी हल्प करेगा इसमें आपको अनेकैडमी के टॉफ एजुकेटर द्वारा मार्क टेश्ट और डाउट सेशन के साथ लाइव मार्क दसन प्रदान किये जाएंगे यह बैच आपका 12 अक्टूबर 2020 से जो है स्टार्ट हो रहा है तो जो लोग भी मेंस की त्यारी करना चाहते हैं जुड सकते हैं उसके लिए आपको अनेकैडमी का लर्निंग अप सबसे पहले इंस्टाल करना होगा उसके बाद आपको लागिन करना होगा फिर आपको सबस्क्रेशन लेना है एक महिने दो महिने तीन महिने जो भी है उसके लिए आप यदि हमारे रेफरेल कोड यूज करते हैं एकजाम लर्नर आप उसके लिए जो है अकडमी पर यदि ये कोड यूज करते हैं आप एकजाम लर्नर तो आपको 10 परतिसत की छोट मिल जाएगी तो डिस्क्रिप्शन में जो है बाकी लिंक दे दिया गया वहां से भी देख सकते हैं अगला प्रशन बापका अप्रेल 2019 में संपन राष्टपती चुनाओं में जुजाना कैपूतोवा किस देश की महिला राष्टपती चुनी गई है तो इसका सही इंसर हो जाएगा आपसन डी से होए है अगला कोशन बापका भारती सेना द्वारा किस राज में पहाड़ी युद्ध अभ्यास हिम बिजय का आयोजन किया गया तो यह अउडांचल प्रदेश में किया गया है यह आपसन सही हो जाए गया है अगला कोशन बापका भारत का पहला डायना स्थोर संगरहालय यूम पार्क कहां अस्थापित किया गया है तो यह आपका गुजरात में अस्थापित किया गया है यह आपसन सही हो जाएगा नेक्स कोशन है नए उपग्रहों की खोज के बाद किस ग्रह के उपग्रह की संख्या सरवाधिक हो गई है तो अब जो है सनी ग्रह के उपग्रहों की संख्या सरवादिक हो गई है 82 भी आपसन जो है सही हो जाएगा है नेक्स्ट कुशन है 2020 में गुजरात में आयोजीत होने वाले प्रवासी प्रजाथ CMS के संयुक्त राश्ट सम्हेलन के COP 13 के सुभंकर के रुप में किसे जो है बनाए गया है तो इसका सही इंसर हो जाएगा आपसन C. Great Indian Bustard को अगला कुशन है वापका कौन सा भारती नोट बाजार में आधे से अधिक मोली की हिस्सेदारी रखता है तो हो है आपका 500 रुपए का नोट B. आपसन सही हो जाए है अगला कुशन है 13 अगस्त 2019 को भारती राष्टी बिज्ञान अकादमी INSA की पहली महिला अध्यक्ष कोन बनी है तो इसका सही इंसर हो जाएगा आपसन B. चंद्रिमा साहा अगला कुशन भापका है नीती आयोग द्वारा जारी Composite Water Management Index 2.0 में किस राज्जी को प्रथम अस्थान प्राप्त हुआ है तो इसमें गुजरात को पहला अस्थान प्राप्त हुआ है ये आपसन सेव जाएगा नीती आयोग द्वारा जारी किया गया है Composite Water Management Index 2.0 जिसमें जो है गुजरात को पहला स्थान मिला है Next question है British प्रथान मंत्री Boris Johnson द्वारा अपने कैबिनेट में 3 PIO को सामिल किया गया इन में से कौन इसमें सामिल नहीं है तो यहाँ जो सही हो जाएगा आपका आपसन D. अमन प्रभात इसमें सामिल नहीं है रिसी सुनक को जो है अंतराश्टी बिकास राज्जी मंत्री बनाए गया है बेटे सरकार में तो यहाँ D. आपसन से हो जाएगा अमन प्रभात इसमें सामिल नहीं है अगला कोशन आपका किस देश ने बिसुका पहला well-being budget पेस किया है तो इसका सही इंसर हो जाएगा आपसन D. ने बिसुका पहला well-being budget पेस किया है अगला कोशन आपका आइस आतंकी सरगना अबू बकर अलबगदादी को अमेर्की सेना ने किस आपरेशन के द्वारा मार गिराया तो इसका सही इंसर हो जाएगा आपसन C. आपरेशन जैकपोट के द्वारा आइस आतंकी सरगना अबू बकर अलबगदादी को अमेर्की सेना ने मार गिराया है अगला प्रशन आपका पुस्तक undaunted saving the idea of India के लेखा कौन है तो इसका सही इंसर हो जाएगा आपसन B. चितंबरम नेक्स्ट है आपका अगला प्रशन आपका हाली में fast tag चर्चा में रहा यह किस से संबन्दित है तो fast tag आपका electronics, toll, system से संबन्दित है यह आपसन सही हो जाएगा अगला प्रशन आपका नेम्ण में से कि सुरंग का नाम अटल tunnel रखा गया है तो यह भी यहाँ चर्चा में रहा है एक दिन पहले ही इसका उद्गाटन प्रधारमंत्री द्वारा किया गया है तो इसका सही इंसर हो जाएगा आपसन भी रोहतांग tunnel का नाम बदल कर अब क्या कर दिया गया है अटल tunnel कर दिया गया है अगला प्रशन भाप का आयुस्तमान भारत योजना के तहत किस राजी आकेंसासित प्रदेश में सबसे पहले golden card जारी किया गया है तो इसका सही इंसर हो जाएगा आपसन ए जम्मू कास्मीर में जो है golden card जारी किया गया है ए आपसन सही हो जाएगा अगला प्रशन भाप का दथिन माइंड मैप पुस्तक के लेखक कौन है तो इसका सही इंसर हो जाएगा आपसन ए धर्मेंदर राय दथिन माइंड मैप नामक पुस्तक के लेखक धर्मेंदर राय है यह आपसन सही है आपका अगला प्रिशन बाप का हाली में इसरो के द्वारा गगन्यान मिसन के लिए कितने अंतरीच यातरियों को चुना गया है तो इसका सही इंसर हो जाएगा option A 12 अंतरीच यातरियों को चुना गया है इसरो अभी हम बताएं इसरो सुबह भी कि इसरो का जो full farm होता है Indian Space Research Organization होता है इसका मुख्याला कहा है तो पैंगलूरू में इसका मुख्याला है और इसकी अस्थापना कब हुई थी तो 1969 में इसकी अस्थापना हुई थी और वर्तमान में इसरो के प्रमुक कौन है तो वह है के सीवान के सीवान अगला प्रशन है वापका कि बजट 2021 के नुसार दूध उतपादन को दोगुना करने का लक्ष कब तक रखा गया है तो इसका सही अंसर हो जाएगा आपसन C से हो जाएगा वर्स 2025 तक दूध उतपादन को दोगुना करने का लक्ष रखा गया है नेक्स्ट कोश्यन है आपका हाली में मलेसिया की नए प्रधान मंतरी कौन निउट किये गए हैं तो इसका सही अंसर हो जाएगा आपसन भी मोईदीन यासीन मलेसिया की नए प्रधान मंतरी निउट किये गए हैं अगला प्रश्णव आपका भारती रेलवे ने अपने पहले रिष्टरा आन्वील्स रिष्टरा का सुभारम कहां किया तो इसका सही इंसर हो जाएगा आपसन B सेव जाएगा आपसन सोल में अगला प्रश्णव आपका पब्लिक ट्रांस्पोर्ट फ्री करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है तो यह आपका लगजंबर्ग है C आपसन से उजएगा पब्लिक ट्रांस्पोर्ट को फ्री करने वाला दुनिया का पहला देश जो बना है वो यह है लगजंबर्ग C भी कलब सही है यहा और रंतिम प्रशन है आपका BCCI ने राष्ट्री चेन समीती का नया प्रमुख किसे निउक्त किया है तो इसका सही इंसर हो जाएगा आपसन C सुनील जोसी को BCCI द्वारा राष्ट्री चेन समीती का नया प्रमुख के रुप में सुनील जोसी को निउक्त किया गया और BCCI के बरत्मान में अध्यक्च कौन है अध्यक्च तो है है सौरब गांगुली सौरब गांगुली BCCI के अध्यक्च है और BCCI के बरत्मान में सच्चिव कौन है सच्चिव तो है है जै सा है जै सा है बरत्मान में यह BCCI के सच्चिव है और अध्यक्ष हैं सौरभ गांगुली तो यहां आपसे पूछा गया है BCCI ने राष्टी चेंज समिती का नया परमो किसे निक्ट किया गया है तो सुनील जोसी को निक्ट किया गया है और BCCI का मुख्याले कहा है तो आपका मुंबई महाराष्ट में है तो यह था जो है आपका Current Affairs Top 50 का पांचवाँ सेट इसके पहले जो है चाल सेट वह आपको अप्लोट कर दिया गया है डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है जो लोग नहीं देखे हैं वहाँ से आप देख सकते हैं तो दोस्तो यदि वीडियो पसंद आया हो तो Like शेर जरूब कर दिजेगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा साथ में वेल आइकन को फ्रेज जरूब कर लिजेगा उनके लिए प्रतेक बुद्धवार को UPBSC की टाव एजुकेटर्स द्वारा नया बैस जो है स्टार्ट किया जाता है तो यदि आपको सब्सक्रिप्शन लेना है तो उसके लिए सबसे पहले आपको अनेकेडिमी का लर्निंग एप इंस्टाल करना होगा लर्निंग एप इंस्टाल करने के बाद आपको लागिन करना होगा मुवाइल नंबर या email id के थुरू उसके बाद आपको सब्सक्रिप्शन लेना है सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है तो आप ये रेफरेल कोड यूज कीजिएगा एकजाम लर्णर एकजाम लर्नर ये दिए आप रेफरेल कोड यूज करते हैं तो आपको 10% का डिसकाउंट मिल जाएगा कोई भी बेज का सब्सक्रिप्शन आप लेते हैं तो आपको 10% का अडिसकाउंट मिलेगा महाँ तो ये code जो है यूज जरूर कीजिएगा आप लोग और description में वीडियो है आपको link भी दिया गया है वहाँ से भी जो आकर आप देख सकते हैं तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यबाद